कि हेलो प्रेंट्स वेलकम बैक और वीडियो प्रेंट्स अज वीडियो में सीखते हैं कुछ क्लाइटी के संस ओफ ग्रेड ऑफ कॉंक्रीट ठीक है यह बहुत इंपोर्टेंट हो पिए अगर आप सिभी इंजिनियर है फ्रेशर है यह सुपर्वाइजर है तो यह वीडियो आ प्रेटिकल यह आपको एक्सप्रेंस बढ़ेगा तो वीडियो सुरू करते हैं इंट्रु में सबसे ज्यादा पूछा जाता है अगर आप फ्रेशर है तो सबसे ज्यादा इंट्रु में पूछा गया था कि एम 15 ए ग्रेड़ कांक्रीट है तो उसका बताईए ठीक है उसमें आपको सकता है तो वह कितने तुसमें बताओंगा उसको उसमें ग्रूप मैं करवा रहे होते हैं तो को यह स्ट्रेंट निका रेहा होता होग्ति होती है तो में 20 है का हृती है छो है तो जो होता है 1 ratio 5 ratio 10 यह क्या सिमेंट said and aggregates कि उसके बाद देखते हैं इस ट्रेंथ बशेंट यह होता है अब से अक्सर यही पुझ लेते हैं मतलब क्या होता है इसमें में 5 इंप यह बता देता हूं मैं वीडियो के लाश्म बता दूँगा उसके बाधा देख लेते हैं यह था है सपया तो उसका मेरे वर समय के सलसे का के आइट or डा Kaos aggregate इसको हम मेजर का हैं करते हैं क्जोसकु कर जो सकते हैं उस वीडियो बना चैस्त वह सब्सक्राइब ऑबर करने तो उसितम उसके तो रहे हैं वेक्षी takeaway है सेंड और से लिए तो इसके बीश पूती है अगर अगर वेयट में निकलना चाहते है जो बेट स्मेट का आठाथ है तो इसका कि थो पॉल्यूम का कोडिंग बेट आना चाहिए इसकी वहल्यूम आई कि आपकी एपकी फॉर तो जो वोलुम आगे 1.226 x 4 और इन्टू जो वह डेनस्टी होता है से उससे मल्टिप्लाइब होता है तो इस तरह से आपको लेखें उसके पाद कर्मिटिस्ट जो करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ होती जो प्रक्रिट का मॉल्ड होता है स्पेसिमन होता है उन ताव का व उनका जो टेश्ट होता है उनका जो एवरेज टेश्ट आती है 28 डेज में वह 7.5 से कम नहीं होनी चाहिए अगर आप यह रेश्यो यूज कर रहे हैं तो वह आपकी कौन से ग्रेट आती है लिन कॉंक्रीट में उसके बाद देख लेते हैं मतना होती है वन रेश्यो एप रेश्यो यूज करें तो रेश्यो क्या रहेगा रहेगा वन रेश्यो सिमेंट और त्रीजएंड और सिक्स अग्रिगेट यह आता है और जो श्ट्रेंथ आती है 28 डेज में 10 न्यूटन पर एम में स्क्वेर में इसकी आने चाहिए वह यह पूं कि उसको देखते हैं वन रेशियो वन पॉइंट फाइव फाइव यह रेश्यों होता है यह यह रेश्यों होते हैं यह यहां से में यूज नहीं करने सकते हैं यह जो कोड़ कहता है इस 456 तूठव जेन कोड़ कहता है उसके बेश पर आप को काम कराना तो साइट पर बिल्डिंग का सक्षन वर्ख होता है यह आपका रसी सी वर्ग में यूज होगा उस वाल देख लेते हैं एंट्वंटीफव इसका रशियो हता है वन रेशियो राशिए टू बनेशियो का सिमेंट और सैंड एग्रीगेट जो इसकी जो इस्टेंट आने चाहिए है 15 जो 25 तो रेश इस ट्रेंद यो आएगी 25 न्यूटन पर मिस्क्राइब मैं जैसे च्छेक करेंगे क्यूब से क्यूब कर जो साइज होता है जो साइज करते हैं 15 जो स्टेंट आने चाहिए 25 न्यूटन पर मिस्क्राइब मैं जो वह इस टेंडर्ड गरीट उसके बाद देख लेते हैं एम 30 आनी चाहिए 20 डेस में ठीक है वादेगते हैं 60 एम 80 जो कंक्रीट होती आपकी तो वह कौन सी कंक्रीट करती है डिजाइन विक्स्ट कर लाती है और जो जो इस ट्रेंद आती है हाई स्ट्रेंद कॉंक्रीट मैं अब देख लेक्सर इंट्रूमें यह पूछ जाता है कि सब्सक्राइब आपके तो बहुत है तो वह कितनी कंक्रीट कितनी वोल्यूम पर कितने टैस्ट होते हैं वो भी मैं वीडियो बना चेकूँ आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगी कंक्रिट टेक्नलोजी में उसके बाद देख लिए साइज ठीक है यह साइज आपका और जो स्क्रेंट आती है ट्वेंटी न्यूटन पर में स्क्वेर एम फॉर मिक्स्ट और ट्वेंटी न्यूटन पर एम एम स्क्वेर क्यों इसकी किस बात यह आपकी स्ट्रेंथ कंक्रिट क्यूब है जो साइज होता है यह आपका 6 इंची का क्यूब होता है ठीक है तो थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो बने रहे हमारे साथ तब तर मिलते हैं नेक्स वीडियो में वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक और कॉमेंट और शेर जरू करना थैंक्यू